एक हाउसवाइफ के लिए घर और किचन में इतने सारे काम होते हैं कि काम के चक्कर में वो खुद के लिए टाइम भी नहीं निकाल पाती हैं। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूजफुल Kitchen tips लेके आई हूँ जिससे आपका टाइम और पैसा दोनों बचेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दाल को भिगाकर कुकर में ले लिया है। फ्रेंड, जब हम सांभर बनाते हैं तो इस तरीके से प्रेशर कुकर में दाल को डाल देते हैं और साथ ही साथ जो सब्जियाँ रहती हैं उसे भी इसमें डालकर पका लेते हैं। तो इससे जो सब्जियाँ हैं वो इस तरीके से गल जाती हैं कि पता ही नहीं चलता है कि सांभर में सब्जी का पीस किधर है, मतलब दिखता ही नहीं है। और अगर अलग से डालना होता है तो हमें सब्जी को अलग से बॉईल करना रहता है, जिससे समय और गैस दोनों बहुत ज़्यादा लगता है। तो आज मैं आपको एक ऐसा टिप बताऊंगी जिससे दोनों को एक साथ पका भी लेंगी और दोनों अलग-अलग भी रहेगा, यानी दाल और सब्जी। तो देखिए, दाल को मैंने पहले अच्छे से धो लिया है। अब इसमें मैंने पानी डाल दिया। अब हम इसमें नमक और हल्दी डालेंगे। तो जो आप डालती हैं दाल में उसे डाल दीजिएगा अपने हिसाब से। उसके बाद जो सब्जी है ना, इसे हम डायरेक्ट दाल में नहीं डालेंगे। इसके लिए हमें लेना है एक स्टील का टिफ़िन। इस तरीके का कोई भी स्टील का टिफ़िन ले लें। अब इसमें हम सब्जी को डाल देंगे। तो जितने क्वांटिटी में आपका सब्जी हो उस हिसाब से टिफ़िन लीजिएगा और सब्जी भी अपने हिसाब से डालिएगा। और जो जो सब्जी आप लोग सांभर में पसंद करते हो वही सब्जी डालिएगा अपने पसंद की। तो मैंने यहाँ पर प्याज, गाजर और यहाँ पर मैंने कद्दू लिया है, इसे डाल देती हूँ। तो ये हमने सब्जी को इसमें फिल कर दिया है। अब टिफ़िन को हम बंद करेंगे। उसके बाद हम इसे दाल के कुकर में डालेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है फ्रेंड कि जो हम दाल में पानी डालेंगे ना वो कम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा। टिफ़िन ऊपर तैरना नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके तीन से चार सीटी आने तक इसे पका लें। तीन से चार सीटी में दोनों एकदम अच्छे से पक जाएगा, दाल और सब्जी। फिर सांभर बनाते टाइम आप उसमें सब्जी को मिक्स कर दीजिए। सब्जी के पीस भी दिखेंगे, अगर मिक्स चाहिए तो आप उसमें मैश कर दीजिए। देसी घी खाना ज़्यादातर लोगों को पसंद रहता है। अगर घर का देसी घी हो तो क्या बात है, टेस्ट तो और भी अमेजिंग रहता है। मगर ज़्यादातर लोग इसे ख़रीद कर खाते हैं। तो ख़रीद कर तो खाते हैं और बहुत महंगा भी मिलता है और उन्हें लगता भी है कि हमने इतना महंगा वाला देसी घी लिया है तो ये एकदम शुद्ध है, मतलब बहुत अच्छा क्वालिटी है इसका। कैसे पता चलता है? तो चलिए आज देसी घी को घर में ही टेस्ट करते हैं कि ये शुद्ध है या इसमें मिलावट है।
तो उसके लिए फ्रेंड ये वाला टिप आप ज़रूर फॉलो करिएगा जब भी देसी घी खरीद कर लेके आइएगा। तो करना क्या है, एक बर्तन में इस तरीके से पानी ले लेना है। यहाँ पर हमें नॉर्मल पानी लेना है, ठंडा या गर्म नहीं, बस जो आपके मटके में पानी रहता है वही पानी ले लें। अब इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी को थोड़ा सा गर्म कर लें ताकि वो मेल्ट रहे इस तरीके से। और ये देखिए जो घी है ना वो पूरा इस तरीके से पानी पर तैर रहा है। ये भैंस का घी है तो इसका कलर नहीं दिख रहा है। अगर आप गाय का घी लेके आते हैं तो उसमें पीला कलर दिखेगा। तो आप देख सकती हैं कि जो घी है पूरा पानी पर तैर रहा है। इसका ये मतलब है कि घी एकदम शुद्ध है, इसमें किसी तरीके का मिलावट नहीं है। अगर घी डालने के बाद पानी के नीचे जाकर बैठ जाता है या फिर कुछ ऐसे बारीक बारीक कट जाकर बैठ जाता है तो समझ जाइए कि घी में मिलावट है। तो जब भी घी खरीद कर लेके आइए, एक बार कटोरी में थोड़ा सा गर्म करके इस तरीके से टेस्ट ज़रूर करें, इससे आपको पता चल जाएगा। और अगर नकली घी रहेगा तो आप उसे ले आना बंद कर दें, अपने परिवार को स्वस्थ रखें। टोमेटो केचप तो हर किसी के घर में रहता है, मगर कभी-कभी हम इस तरीके का बड़ा पैकेट लेकर आते हैं और ख़त्म नहीं होता है तो इसका एक्सपायरी डेट भी आ जाता है, फिर हम इसे उठाकर फेंक देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें फ्रेंड। अगर टोमेटो केचप बच गया है, एक्सपायर हो गया है, तो आप उसे क्लीनिंग के लिए यूज कर सकती हैं। तो जो हमारा चाय छन्नी है ना, इसमें बहुत सारे चाय के कण भी इसके साइड में चिपक जाता है, अंदर जाकर बैठ जाता है और इसमें काला काला सा लेयर भी हो जाता है। तो इसे क्लीन करने के लिए आप टोमेटो केचप को इस तरीके से चाय छन्नी के ऊपर डाल दें। एक पुराना टूथब्रश ले लें और इस तरीके से इसको फैला दें चाय छन्नी के ऊपर। तो फ्रेंड, जब भी टोमेटो केचप ख़राब हो जाता है या एक्सपायर हो जाता है तो उसे फेंके नहीं, उसे एक बार इस तरीके से यूज करके देखिएगा, आपको बहुत यूजफुल लगेगा। और इसी तरीके से आपके घर में जो भी तांबे के पीतल के बर्तन हैं उसे भी क्लीन कर सकती हैं। पंद्रह मिनट के लिए इसे रेस्ट करने को रखेंगे। उसके बाद फिर से हम इस तरीके से ब्रश से इसको रब करेंगे ताकि ये अच्छे से क्लीन हो जाए। फ्रेंड, वीडियो देखने के बाद कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसमें से कौन सा टिप्स आपको ज़्यादा अच्छा लगा, और साथ में ये भी बताइएगा कि आप मेरे वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छे से रब कर लिया है ब्रश से।
अब इसे हम नॉर्मल पानी से धो लेंगे। फ्रेंड, जब हम बच्चों को स्नैक्स के साथ टोमेटो केचप देते हैं तो वो पूरा केचप नहीं खाते हैं, थोड़ा बहुत उनके प्लेट में बच जाता है। तो हम क्या करते हैं, उसमें पानी डालकर उसे नल के नीचे बहा देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, उस केचप का यूज भी आप इस तरीके से क्लीनिंग में कर सकती हैं। छोटा सा हैक है मगर बहुत ही काम का है और इस छोटे-छोटे से टिप को अगर फॉलो करेंगे तो बहुत सारे पैसे और समय की बचत भी हो जाती है और हमारा बर्तन भी हमेशा क्लीन रहता है। तो देखिए हमने इसको अच्छे से धो लिया है और आप देख सकती हैं जो साइड में काला काला था वो भी निकल गया है और अच्छे से ये चमक भी गया है। मसाले हो या फिर अनाज हो, बारिश के मौसम में बहुत जल्दी से ख़राब होने लगते हैं। इसमें मॉइस्चर हो जाता है जिसकी वजह से ये ख़राब होने लगता है, टेस्ट भी ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने मेथी दाना लिया है जो काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, यानी ये इसके अंदर ना मॉइस्चर हो गया है। तो अगर धूप रहता है तो हम क्या करते हैं, इस तरीके से प्लेट में फैलाकर धूप में एक से दो घंटे के लिए सुखा लेते हैं। अच्छे से क्रंची हो जाता, सूख भी जाता। मगर बारिश के मौसम में धूप तो निकलता नहीं है, तो उसके लिए क्या करेंगे कि गैस को ऑन करेंगे और तवा को गर्म कर लेंगे। आप चाहे तो रोटी सेकने के बाद भी इस काम को कर सकती हैं उसी तवे पर, मगर यहाँ पर मैं तवा को गर्म कर ली हूँ। अब इस पर मेथी को डालकर इस तरीके से चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर सेक लेंगे। ध्यान रखना है फ्रेंड कि यहाँ पर मेथी का कलर नहीं चेंज करना है, ना ही कोई खुशबू ले आना है इसमें से। एक से दो मिनट के बाद आप हाथ से इस तरीके से छू कर देख लें। जब आपको लगे कि ये गर्म हो गया है तो बस गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे खुद से ठंडा होने दें। थोड़ी देर बाद इस तरीके से एक बार मिला दें, क्योंकि जो गैस चूल्हे का बर्नर है वो काफ़ी गर्म होता है, तो उसकी गर्माहट की वजह से जो नीचे का मेथी दाना है वो जल सकता है। तो एक बार ऐसे मिलाकर इसे अच्छे से ठंडा होने दें। तो अभी देखिए फ्रेंड, ये बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। तो बस अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे, उसके बाद जार में भरकर इसे रख देंगे। यहाँ पर मैंने मेथी दाना को सेका है। आप सेम तरीके से अपने किचन के और भी मसालों को सेक सकती हैं, जैसे कि सौंफ, धनिया या फिर जीरा। झाड़ू का यूज हम करते हैं अपने घर को साफ़ करने के लिए और हमारे घर का बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा भी रहता है। जब हम सुबह में झाड़ू लगाते हैं तो कचरे के साथ हमारे घर में जो नेगेटिव ऊर्जा रहता है वो भी निकल जाता है। तो झाड़ू से हम अपने जब घर को साफ़ करते हैं तो झाड़ू का भी तो साफ़ रहना बहुत ज़रूरी है ना फ्रेंड। तो झाड़ू को क्लीन करने के लिए आप ये तरीका ट्राई कर सकती हैं, बहुत ही यूजफुल है और झाड़ू बहुत ही अच्छे से चमक जाएगा।
तो उसके लिए हमें लेना है कोलगेट और कोलगेट को आपको झाड़ू पर लगाना है। तो आप चाहे तो इस तरीके से झाड़ू के ऊपर ही लगा दीजिए डायरेक्ट, या फिर आप थोड़ा सा पानी ले लें एक बर्तन में और इसमें आधा छोटा चम्मच के करीब कोलगेट डाल दें। यानी जितना कोलगेट आप तीन से चार टाइम में करेंगी उतना कोलगेट आपको लेना है। और कोलगेट को पानी में अच्छे से मिला लें। तो इस तरीके से हाथ से मिला लें फ्रेंड, जल्दी भी होगा और अच्छे से मिक्स भी हो जाता है। तो यहाँ पर हमने इसको मिला लिया है। अब हम झाड़ू पर इसे डालेंगे और कपड़ा धोने वाला ब्रश लेंगे और इस तरीके से आगे के साइड ब्रश को चलाएंगे। दोनों साइड ब्रश को मत चलाइएगा फ्रेंड, अगर पीछे के साइड ब्रश को चलाएंगे तो झाड़ू टूटने लगेगा। तो आप इस तरीके से आगे के साइड चलाइएगा। तो देखिए हमने पानी में इसको अच्छे से मिलाया था, फिर भी थोड़ा बहुत कोलगेट ऐसे ही रह गया है। तो इस तरीके से इसे धो लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकती हैं फ्रेंड कि जो झाड़ू में गंदगी है वो पूरा निकल जा रहा है। झाड़ू का कलर कुछ इस तरीके का रहने की वजह से हमें इसके अंदर का गंदगी दिखता नहीं है, मगर जब आप अपने झाड़ू को क्लीन करेंगी तो आपको खुद पता चल जाएगा कि झाड़ू कितना गंदा है। तो यहाँ पर हमने इसको रब कर लिया है। अब इसे हम पानी डालकर धो लेंगे। तो इसे नॉर्मल पानी से इस तरीके से धो लें। धोते टाइम आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड कि पानी आपको झाड़ू के ऊपर वाले साइड में नहीं डालना है, नहीं तो पानी अगर अंदर चला जाएगा तो झाड़ू ख़राब हो जाएगा, क्योंकि अंदर वो सूखेगा नहीं और वो ख़राब होने लगेगा। तो धोने के बाद झाड़ू को पंद्रह से बीस मिनट के लिए इस तरीके से रख दीजिएगा कहीं पर भी, ताकि इस, इसमें जो पानी है वो निकल जाए। पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकती हैं झाड़ू में का पानी अच्छे तरीके से निकल गया है। तो इसको थोड़ा सा इस तरीके से झटक लीजिएगा ताकि इसके जो बाल हैं ना वो एकदम अलग-अलग और खिले-खिले हो जाएं। तो बस अब इसे आप अगर पंखे के नीचे भी रख देंगी ना तो भी पंद्रह बीस मिनट में सूख जाएगा। अगर धूप है तो बस पाँच मिनट में धूप में सूख जाएगा। इसे धूप में रख दीजिए या फिर अपने घर के उस एरिया में रखिए जहाँ पर हवा आता है, तो हवादार जगह पर इसे रख दीजिए। तो मैं इसे अपने बालकनी में रख देती हूँ ताकि ये अच्छे से सूख जाए। वीडियो यूजफुल लगा है फ्रेंड तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल से मत भूलिएगा। Bye bye and take care.